दोस्तों सब्सक्राइब करें क्रिकेट नाइन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियोस मिले आपको सबसे पहले।
दोस्तों, अगर आप Babar Azam को एक अच्छा बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान दो टेस्ट मैचों की सीरीज़ का दूसरा टेस्ट मैच एडिलेड में खेला जा रहा है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी करते हुए डेविड वार्नर के शानदार तिहरे शतक की बदौलत पहली इनिंग्स में पाँच सौ नवासी रन बनाए। खेल के दूसरे दिन पाकिस्तान की शुरुआत हमेशा की तरह बेहद ही ख़राब रही और पाकिस्तान एक समय नवासी रन पर अपने छः विकेट खो चुका था। पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर एक बार फिर से ऑस्ट्रेलियाई तेज़ गेंदबाजों के सामने नहीं टिक सका। तेज़ गेंदबाज मिचेल स्टार्क ने तो पहले छः विकेट में ही अपने खाते में पाँच विकेट जमा कर लिए थे, लेकिन छः विकेट गिरने के बाद Babar Azam और Yasir Shah ने पाकिस्तानी इनिंग्स को संभाले रखा और दोनों बल्लेबाजों ने पाकिस्तान को एक छोटे से स्कोर पर आउट होने से बचाया। दोनों बल्लेबाजों ने सातवें विकेट के लिए 100 रन से ऊपर की शानदार पार्टनरशिप लगा दी, लेकिन तीसरे दिन Babar Azam गलती कर बैठे और मिचेल स्टार्क की बाहर जाती हुई गेंद को छेड़खानी कर बैठे और अपने दूसरे टेस्ट शतक से चूक गए। आपको बता दूं, Babar Azam ने सत्तानवे रन बनाए, जिसमें तेरह शानदार चौके शामिल थे। इससे पहले आपको बता दूं, Babar Azam ने पहले टेस्ट मैच में भी अपने टेस्ट करियर का पहला शतक ब्रिस्बेन के मैदान पर ठोका था, जिसमें Babar Azam ने 104 रन बनाए थे। बाबर के आउट होने के बाद अगली ही गेंद पर शाहीन आफरीदी चकमा खा गए और मिचेल स्टार्क का छठा शिकार बने। लेकिन इसके बाद Yasir Shah ने तो जैसे ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के नाक में दम कर दिया। Yasir Shah ने एक मंजे हुए बल्लेबाज की तरह ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाजों का जमकर सामना किया। पहले अपने टेस्ट करियर की पहली हाफ सेंचुरी पूरी की और उसके बाद देखते ही देखते Yasir Shah ने अपनी हाफ सेंचुरी को शतक में बदल दिया। आपको बता दूं, ये Yasir Shah का टेस्ट क्रिकेट में पहला शतक है। Yasir Shah ने अपने शतक के लिए एक सौ बयानवे गेंदों का सामना किया, जिसमें 12 शानदार चौके शामिल थे। Babar Azam और Yasir Shah की इन जुझारू पारियों के चलते पाकिस्तान 300 रन के पार तो पहुंच गया, लेकिन फॉलोअन से नहीं बच सका। पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स में 302 रन बनाए। पहली इनिंग्स के आधार पर पाकिस्तान अभी भी ऑस्ट्रेलिया से दो सौ सतासी रन पीछे है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मिचेल स्टार्क ने छह विकेट लिए, जबकि पैट कमिंस ने तीन विकेट चटकाए। आपको बता दूं, पाकिस्तान की तरफ से सबसे ज़्यादा रन Yasir Shah ने बनाए, जिन्होंने 113 रन की शानदार पारी खेली। इसके अलावा Babar Azam सत्तानवे रन बनाकर आउट हुए। दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना।